हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के इस करंट अफेयर्स के वीडियो में हम इस सप्ताह के 7 अगस्त से और 13 अगस्त के बीच में करंट अफेयर के प्रश्नों के बारे में चर्चा करेंगे, जिसमें पहला प्रश्न है, कंबोडिया के नए प्रधानमंत्री के रूप में हाल ही में किसे नियुक्त किया गया? कंबोडिया के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इनका नाम है हुन मैनेट। हुन मैनेट दूसरा विकल्प सही हो जाएगा। दूसरा, हाल ही में लोकसभा सचिवालय में किस नेता की लोकसभा की सदस्यता बहाल की गई है? तो ये हैं कांग्रेस के राहुल गांधी, जिनको मार्च में डिबार कर दिया गया था। मार्च से अब तक इनकी लोकसभा की सदस्यता नहीं थी। अब सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के बाद इसको सचिवालय ने उनकी सदस्यता को बहाल कर दिया। प्रश्न तीन है, किस भारतीय खिलाड़ी ने स्पेन में महिला टेनिस हार्डकोर्ट स्पर्धा में युगल खिताब जीता है? युगल खिताब जीता है। युगल खिताब मतलब इनके साथ कोई और भी होंगी, तो किसने जीता है ये? ये जीता है प्रार्थना थोम्बरे ने। प्रार्थना थोम्बरे, विकल्प संख्या तीन। और इन्होंने ये युगल खिताब जो जीता है रूस की अनास्तासिया तिखोनोवा के साथ, अनास्तासिया तिखोनोवा के साथ संयुक्त रूप से ये जीता है। कौन सा भारतीय तीरंदाजी में सबसे कम उम्र में विश्व चैंपियन बना है? तीरंदाजी में सबसे कम उम्र में चैंपियन बना, तो इनका नाम है अदिति स्वामी, विकल्प संख्या हो जाएगा एक। पाँच है, हर वर्ष राष्ट्रीय हथकरघा दिवस, राष्ट्रीय हथकरघा दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 7 अगस्त को। और ये नौवां राष्ट्रीय हथकरघा दिवस है। पहला जो था वो 2015 में मनाया गया था। अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत देश भर में कितने रेलवे स्टेशनों का आधुनिकीकरण करने की योजना है? कितने रेलवे स्टेशनों का? तो इनकी संख्या है 508, विकल्प संख्या हो जाएगा 2। इसकी लागत जो है लगभग पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए, पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए इसकी लागत आएगी। और इसमें यूपी और राजस्थान में सबसे ज़्यादा स्टेशन है, पचपन पचपन। उसके बाद महाराष्ट्र में है, बिहार में है। राष्ट्रीय भाला दिवस को किस दिन दिनांक को मनाया जाता है? यह भी 7 अगस्त को मनाया जाता है, क्योंकि मनाया 7 अगस्त 2021 को हमारे यहाँ के जो नीरज चोपड़ा हैं उन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। अगला है, किस भारतीय अमेरिकी को टेस्ला का नया मुख्य वित्तीय अधिकारी नियुक्त किया गया है? किस भारतीय अमेरिकी को टेस्ला कंपनी जो है इसका मुख्य अधिकारी नियुक्त, वित्तीय अधिकारी किया गया है नियुक्त, जिनका नाम है वैभव तनेजा, विकल्प संख्या हो जाएगा 1।
नौ टी ट्वेंटी क्रिकेट में अर्धशतक बनाने वाले दूसरे सबसे कम उम्र के भारतीय, सबसे कम उम्र के भारतीय कौन बन गए हैं जिन्होंने दूसरे सबसे कम उम्र के भारतीय, इससे पहले एक और हैं जिन्होंने सबसे कम उम्र में अर्धशतक बनाया था और ये दूसरे खिलाड़ी हैं जो सबसे कम उम्र में अर्धशतक टी ट्वेंटी में बनाने वाले बन गए हैं। तो ये हैं तिलक वर्मा और इन्होंने वेस्ट इंडीज के खिलाफ दूसरे टी ट्वेंटी में अभी जो सीरीज चल रही है उसमें ये कारनामा कर दिखाया। सबसे कम उम्र में टी ट्वेंटी में अर्धशतक लगाने वाले हैं रोहित शर्मा, जिन्होंने 20 साल और 143 दिन की उम्र में अर्धशतक लगाया था टी ट्वेंटी में। एशियाई खेलों में भाग लेने वाले एथलीटों पर भारतीय खेल प्राधिकरण द्वारा बनाई गई लघु फिल्म का शीर्षक क्या है? इसका नाम शीर्षक है हल्ला बोल। प्रश्न ग्यारह, इस वर्ष दस इस वर्ष दस दिवसीय मालाबार अभ्यास, ये नौसैनिक अभ्यास है कि मेजबानी कौन करेगा? प्रश्न संख्या ग्यारह, इसमें चार देश शामिल होते हैं, ऑस्ट्रेलिया, जापान, भारत और अमेरिका। तो इन चारों में इस बार जो मेजबानी कर रहा है वो है ऑस्ट्रेलिया। इसमें इसकी शुरुआत जो हुई थी उन्नीस सौ बानवे में हुई थी। उन्नीस सौ बानवे में इसकी शुरुआत हुई थी, भारत और अमेरिका ने इसकी शुरुआत की थी। 2015 में इसमें जापान शामिल हुआ और 2020 में इसमें ऑस्ट्रेलिया शामिल हुआ। उन्नीस सौ बानवे में भारत और अमेरिका ने इसकी शुरुआत करी थी, 2015 में इसमें ऑस्ट्रेलिया शामिल हुआ और 2020 में सॉरी 2015 में जापान शामिल हुआ और 2020 में ऑस्ट्रेलिया शामिल हुआ, 2020 में ऑस्ट्रेलिया। तो इस तरह से ये चार सदस्यों के बीच, देशों के बीच नौसैनिक अभ्यास है। पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल 2023, पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल 2023 में एसएल, ये हो जाएगा में S L three S L four category में इस जोड़ी ने स्वर्ण पदक जीता। किस जोड़ी ने ये स्वर्ण पदक जीता है? तो इस जोड़ी का नाम है प्रमोद भगत और सुकांत कदम। पहला ही विकल्प सही हो जाएगा। तेरह है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत नेट परियोजना के तहत गांव में ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी के लिए कितने रुपए को मंजूरी दी है? ये 1.3 लाख करोड़ रुपए, दूसरा विकल्प। अगला है, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में भारत का नेतृत्व कौन करेगा? विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में भारत का नेतृत्व नीरज चोपड़ा करेंगे, जो भाला फेंक के एथलेटिक हैं। टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सौ छक्के पूरे करने वाले संयुक्त रूप से दूसरे सबसे तेज बल्लेबाज का नंबर, यानी दूसरे नंबर के सबसे तेज बल्लेबाज इन्होंने सबसे जल्दी यानी सबसे कम मैचों में सौ छक्के पूरे किए हैं टी ट्वेंटी में। तो ये हाल ही में कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं हमारे सूर्य कुमार यादव।
सूर्य कुमार यादव और क्रिस गेल संयुक्त रूप से दूसरे नंबर पे हैं, सबसे तेज सौ छक्के पूरे करने वाले, और इन्होंने दोनों ने मिलकर उनचास पारियों में ये सौ छक्के पूरे किए हैं। पहले नंबर पर हैं एविन लुइस। एविन लुइस हैं जिन्होंने 48 मैचों में सौ छक्के पूरे किए, अड़तालीस पारियों में। देश के शहीद वीर जवानों के सम्मान में कौन सा राष्ट्रव्यापी अभियान चल रहा है? तो इसका नाम है मेरी माटी मेरा देश। इसे मन की बात में प्रधानमंत्री ने इसकी घोषणा की थी। हाल ही में किस राज्य की विधानसभा ने समान नागरिक संहिता के खिलाफ प्रस्ताव पारित किया है? किस की है ये विधानसभा? ये केरल की है। अगला प्रश्न संख्या अठारह है, ब्रिक्स स्टार्टअप फोरम किस देश द्वारा लॉन्च किया गया? ब्रिक्स स्टार्टअप फोरम ये भारत द्वारा ही लॉन्च किया गया। ब्रिक्स में हमारे ब्राज़ील, रूस, इंडिया, चाइना, साउथ अफ्रीका हैं, तो ये भारत द्वारा लॉन्च किया गया। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में भी पदभार संभाला, किसने संभाला है? तो इनका नाम है संजय कुमार अग्रवाल, विकल्प संख्या एक। बीस है, भारतीय सेना के प्रमुख जनरल मनोज पांडे ने हाल ही में किस देश की यात्रा की है? तो यह है यूके, विकल्प संख्या हो जाएगा तीन, यूके की इन्होंने यात्रा की है। अगला इक्कीस है, उड़ीसा के हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे ने अभी शपथ ग्रहण की है? तो इक्कीस का हो जाएगा सुभाषिस तालपात्रा, पहला विकल्प। अगला, भारतीय रिजर्व बैंक ने रेपो रेट को किस दर पर परिवर्तित रखा है? तीन लगातार तीसरी बार है ये जब उसने इसको चेंज नहीं किया, तो ये साढ़े छः परसेंट। भारतीय बैडमिंटन संघ के गुवाहाटी उत्कृष्ट राष्ट्रीय उत्कृष्टता केंद्र के एकमात्र मुख्य कोच के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? प्रश्न संख्या तेईस का हो जाएगा मुल्यो हांड्यो, पहला विकल्प। किस राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश के राजौरी चिकरी वुडक्राफ्ट को जीआई टैग मिला है? तो ये राजौरी जिला जम्मू कश्मीर का है और ये इसका हो जाएगा जम्मू कश्मीर, विकल्प संख्या तीन। इंटरनेट लचीलापन सूचकांक या इंटरनेट रेजिलियंस इंडेक्स जिसे बोलते हैं, भारत का कौन सा स्थान है इसमें? इसमें भारत का छठा स्थान है, विकल्प संख्या चार हो जाएगा। हाल ही में किस बैंक ने eco friendly debit card launch किया? Eco friendly debit card launch किया है किसने किया है? एयरटेल पेमेंट बैंक, विकल्प संख्या तीन। सत्ताईस है विश्व शेर दिवस, lions day, world lions day कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है दस अगस्त को मनाया जाता है, ये दो हज़ार तेरह से मनाया जा रहा है। अगला अट्ठाईस है, नई दिल्ली में नौवें भारत अंतर्राष्ट्रीय एमएसएमई एक्सपो और शिखर सम्मेलन 2023 का उद्घाटन किसने किया है? तो ये जम्मू कश्मीर में हुआ और वहाँ के उपराज्यपाल जो हैं मनोज सिन्हा ने किया है। किस राज्य की विधानसभा ने एक प्रस्ताव पारित कर केंद्र से राज्य केंद्र से अपने राज्य का नाम बदलने का प्रस्ताव किया है? तो ये है केरल।
भारतीय रिजर्व बैंक ने यूपीआई लाइट के लिए भुगतान सीमा को कितना बढ़ाने का प्रस्ताव रखा है? बढ़ाने पे हो जाएगा यहाँ, तो ये रखा है इन्होंने पाँच सौ रुपये। अभी ये सीमा दो सौ रुपये है। यूपीआई लाइट एक यूपीआई के तहत ही एक यूपीआई लाइट उसका फंक्शन होता है, उसके तहत हम दो सौ रुपये तक अधिकतम पेमेंट कर सकते हैं, लेकिन अब ये पाँच सौ करने की बात हो रही है। तेरहवीं वार्षिक एंटरप्रेन्योर इंडिया अवार्ड में tech startup the year AI से किसे सम्मानित किया गया? प्रश्न संख्या इकतीस है, ये किसे सम्मानित किया गया है? तो ये है जियो हैप्टिक, पहला विकल्प हो जाएगा जियो हैप्टिक। अगला है, किस बीमा कंपनी ने व्हाट्सएप और यूपीआई से प्रीमियम भुगतान शुरू किया है? ये कंपनी है टाटा एआई, विकल्प संख्या हो जाएगा चार। अगला है, लाइन ऑफ कंट्रोल के पास भारत के पहले डाकघर का उद्घाटन जम्मू कश्मीर के किस जिले में हुआ है? जम्मू कश्मीर के किस जिले में हुआ है? जिले का नाम पूछा गया है, तो ये जिला है कुपवाड़ा, कुपवाड़ा में इसका उद्घाटन हुआ है। सत्ताईस चौंतीस है, सत्ताईस अक्टूबर से पाँच नवंबर दो हज़ार तेईस तक चलने वाली एशियाई महिला हॉकी पुरुष चैंपियनशिप पुरुष चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ होगा? इसका आयोजन कहाँ होगा एशियाई महिला हॉकी चैंपियनशिप का? तो ये होगा झारखंड की राजधानी रांची में, विकल्प संख्या तीन। पैंतीस है, वर्ष 2023 के लिए कितने पुलिसकर्मियों और अधिकारियों को जांच में उत्कृष्टता के लिए केंद्रीय गृह मंत्री पुरस्कार या पदक से सम्मानित किया जाएगा? तो जिन्हों की संख्या है 140, विकल्प संख्या हो जाएगा दो। अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस तेरह अगस्त के अवसर पर किस राज्य के मुख्यमंत्री ने नशा मुक्त प्रदेश सशक्त प्रदेश अभियान शुभारंभ किया? तो ये योगी आदित्यनाथ जी हैं, उत्तर प्रदेश के। सत्ताईस इंटरनेट सोसाइटी द्वारा जारी इंटरनेट रेजिलेंस इंडेक्स 2023 अर्थात बेहतर कनेक्टिविटी सुविधा प्रदान प्रदान करने के मामले में दक्षिण एशिया में कौन सा देश शीर्ष पर है? तो इसमें हमारा है भूटान, हमारा भारत छठे नंबर पर इसमें। आज़ादी के अमृत महोत्सव के समारोह के हिस्से के रूप में वित्तीय साक्षरता के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए निवेशक जागरूकता वैन निवेशक सारथी की शुरुआत किस शहर द्वारा की गई है? तो ये दिल्ली एनसीआर, विकल्प संख्या हो जाएगा तीन। उनतालीस में हाल में अठहत्तर वर्षीय विकास सिन्हा जो हैं उनका निधन हो गया, तो ये किस क्षेत्र से संबंधित थे? ये परमाणु भौतिक वैज्ञानिक थे। अगला है, हाल ही में नालंदा बौद्ध धर्म पर एक दिवसीय राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया है, कहाँ किया गया? प्रश्न संख्या चालीस का, तो ये किया गया लद्दाख में, विकल्प संख्या एक हो जाएगा। इकतालीस सप्ताह के सभी दिन चौबीस घंटे वीडियो बैंकिंग सेवा देने वाला देश का पहला बैंक कौन बन गया है? तो ये बन गया है हमारा पहला बैंक जो बन गया A U small finance bank, पहला विकल्प हो जाएगा इसका भी। इसरो द्वारा विकसित लघु उपग्रह प्रक्षेपण यान एस एस एल वी के प्रक्षेपण के लिए एक नए स्पेस कोर्ट की स्पोर्ट स्पेस पोर्ट पोर्ट होगा, कोर्ट नहीं होगा, स्पेस स्पेस पोर्ट स्पेस पोर्ट की स्थापना तमिलनाडु के किस में किस स्थान पर की जा रही है? तमिलनाडु में किस स्थान पर की जा रही है, उस स्थान का नाम पूछ रहा है, तो इसका नाम है कुलशेखर पट्टिनम। पहला ही विकल्प सही है। अगला तैतालीस है, मध्य प्रदेश सरकार के अनुसार निम्नलिखित में से किस नदी स्थल पर शक्ति धाम कॉरिडोर बनाए जाने की योजना है? शक्ति धाम कॉरिडोर किस पे बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा नर्मदा नदी पर। विकल्प संख्या हो जाएगा तीन। चवालीस, हाल ही में कांग्रेस दल के किस नेता को दुर्व्यवहार के आरोप में लोकसभा से निलंबित कर दिया गया है? तो यह है अधीर रंजन चौधरी। अगला है, पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के अनुसार देश में लगभग Indian bustard, great Indian bustard की संख्या कितनी है? तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की संख्या जो है हमारे देश में जो आंकी गई है वो 150 है। अगला है छियालीस, हाल ही में चर्चित फानो नामक एक स्थानीय जाति मिलिशिया सशस्त्र चरमपंथी समूह है, निम्नलिखित में से किस देश से संबंधित है ये? इस देश का नाम पूछ रहा है, किस देश से संबंधित है? तो ये है इथोपिया। दूसरा विकल्प हो जाएगा इथोपिया। अगला है सैंतालीस, विश्व हाथी दिवस कब मनाया जाता है? हाथियों के संरक्षण के लिए विश्व हाथी दिवस जो है वो हम हर साल बारह अगस्त को मनाते हैं, बारह अगस्त को। अगला है अड़तालीस, हाल ही में the women's competition of the hundred tournament में 500 रन बनाने वाली विश्व की पहली खिलाड़ी, विश्व की पहली खिलाड़ी बन गई हैं। तो ये है हाल ही में the women's of the competition hundred tournament में 500 रन बनाने वाली ये पहली खिलाड़ी जो बन गई, तो ये है स्मृति मंधाना। विकल्प संख्या एक हो जाएगा। अगला है चेंगदू चीन में संपन्न F S U world university games में भारत के कुल कितने पदक हैं? पदकों की संख्या पूछ रहा कितने पदक जीते हैं भारत ने, तो इसने जीते हैं छब्बीस। अगला लास्ट है ना पचास, हाल ही में वर्ल्ड आर्चरी चैंपियनशिप 2023 में शीर्ष पर कौन रहा है? देश का नाम पूछ रहा है, शीर्ष पर कौन रहा है? तो ये शीर्ष पर रहा है हमारा भारत। विकल्प संख्या हो जाएगा तीन।